नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे Projection Of Solids की एक प्रॉब्लम के बारे में। तो चलिए यहाँ पर एक क्वेश्चन ले लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, एक Square Pyramid है हमारे पास जिसका बेस है 40 एम एम साइड का है, यानी कि एक साइड 40 एम एम की है। तो Square Pyramid जो है उसकी चार साइड होंगी बेस की, तो 40-40 एम एम की वो चार साइड हमें बनानी पड़ेगी। और उसका जो एक्सिस है वो 60 एम एम लॉन्ग है, यानी कि जो बेस से लेकर अपेक्स तक पॉइंट तक की अगर हम एक लाइन लगाएं तो वो 60 एम एम लॉन्ग लाइन हमारे पास होगी, जो कि एक्सिस जिसको हम बोलते हैं। Has its base in the VP, उसका जो बेस है वो वर्टिकल प्लेन में है, यानी कि जो बेस है वर्टिकल प्लेन पर है वो। And one edge of the base is inclined to the 45 degree to the HP, और एक एज जो है बेस का वो इंक्लाइंड है, एंगल पर है हॉरिजॉन्टल प्लेन से, कितने 45 डिग्री के। और उसका जो एक कॉर्नर है contained by that edge is on the HP, और उसका जो एक कॉर्नर है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन पर ही है जो एज है उसका। तो इसकी प्रोजेक्शन ड्रॉ करनी है। तो चलिए इसको समझते हैं। यहाँ पर पहले तो हम दो प्लेन ले लेते हैं, एक वर्टिकल प्लेन हमने ले लिया और एक हॉरिजॉन्टल प्लेन हमने ले लिया। अब ये पिरामिड किस तरह से यहाँ पर होगा, अगर थ्री डी व्यू इसका देखें तो वो इस तरह से होगा। जो उसका बेस है वो यहाँ पर है, ध्यान से देखिए, base in the VP, VP के अंदर बेस है, incline to the HP, incline to HP है कितना, 45 डिग्री। तो यहाँ पर जो इंक्लिनेशन है हमारे पास, ये जो इंक्लिनेशन है ये कितना है हमारे पास, 45 डिग्री का, ये भी और ये भी 45 डिग्री का होगा, क्योंकि ऐसे अगर सीधा रखेंगे इस लाइन को तो 90 रहेगी, इसको ऊपर उठाएंगे तो 45 डिग्री अगर इस तरफ जाएगी तो ये भी 45 डिग्री इस तरफ होगी। तो ये बेस रहेगा इसका। अब हमें अपेक्स पॉइंट चाहिए तो वो इस तरह से होगा। अब इन सारी लाइनों को हम इस पॉइंट से मिलाएंगे, जो कि ये पॉइंट है, ये क्या होता है, किसी भी पिरामिड का अपेक्स कह लीजिए या फिर वर्टेक्स कह लीजिए। तो ये हो गया अपेक्स पॉइंट। और यहाँ से लेकर इस बेस के सेंटर से अगर हम यहाँ पर एक लाइन मिलाते हैं इस अपेक्स तक, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास एक्सिस। अब एक्सिस की लंबाई हमें दी गई है, एक्सिस की लंबाई कितनी दी गई है, 60 एम एम की, 60 एम एम लॉन्ग हमें दिया गया है। तो यहाँ पर 45 डिग्री के एंगल पर पहले तो 40 एम एम की साइड बनाएंगे, इसी तरह से यहाँ बनाएंगे और एक स्क्वायर पूरा करेंगे। फिर यहाँ से जो 60 एम एम लॉन्ग लाइन हमें लगानी है जो एक्सिस की होगी, और फिर यहाँ से इसको मिला देंगे, तो इस तरह से व्यू बनेंगे। इसके लिए सबसे पहले हमें कौन सा व्यू ड्रॉ करना पड़ेगा, फ्रंट व्यू ड्रॉ करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जिस भी प्लेन के एक्सिस परपेंडिकुलर होता है, हमने देखा था, तो वही व्यू हम बनाएंगे। तो ये वीपी के परपेंडिकुलर है तो इसलिए हम इसको यहाँ से देखेंगे, वीपी के ऊपर ही व्यू बनाएंगे, यानी कि फ्रंट व्यू बनाएंगे। फिर फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन लेंगे और उसको ऊपर से देखेंगे, फिर टॉप व्यू बनाएंगे। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अगर हम एक एक्स वाई लाइन यहाँ पर ले लें, यानी कि रेफरेंस लाइन यहाँ पर ले लेते हैं, एक्स वाई लाइन, यानी कि ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन हमने ले ली, ये वाली। अब यहाँ पर हमें पता है 45 डिग्री पर और 45 डिग्री पर हमें क्या मिलेगा, ये स्क्वायर हमें बनाना है। तो ये हम यहाँ पर बनाएंगे। तो यहाँ पर हम बना लेते हैं एक स्क्वायर इस तरह से, यानी कि इस पॉइंट से हमने क्या किया, 45 डिग्री इस तरफ जो है हमने ये साइड बना ली 40 एम एम की, और 45 डिग्री इस तरफ जो है ये साइड बना ली 40 एम एम की, और इस तरह से इसको स्क्वायर को पूरा कर लिया। अब इसी तरह से इसका जो है टॉप व्यू ड्रॉ करेंगे। पहले इसको नेमिंग कर देते हैं। मान लीजिए ये जो पॉइंट है इसको हम दे देते हैं जो नाम है ओ, और यहाँ पर नाम दे देते हैं कि ये ए था हमारे पास, ये बी था, ये सी पॉइंट था और ये डी पॉइंट था। तो यहाँ पर जब आप नेमिंग करेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, फ्रंट व्यू में ये ए डैश आ जाएगा, ये बी डैश आ जाएगा, ये सी डैश पॉइंट आ जाएगा और ये डी डैश पॉइंट आ जाएगा। और बीच में जो है अगर हम देखेंगे ये कौन सा पॉइंट आएगा हमारे पास, ओ डैश, तो हम इसको ओ डैश लिख लेते हैं। अब इसकी प्रोजेक्शन जो है हम नीचे उतारेंगे इस तरह से। इसकी प्रोजेक्शन जब नीचे आएगी, अब इसको देखिए, जब हम इसकी प्रोजेक्शन यहाँ पर लेंगे इस तरह से, यहाँ पर ले ली इस लाइन पर, इसी तरह से इस लाइन पर ले ली, और यहाँ पर जब ऊपर से इसको देखेंगे तो हमें क्या दिखाई देगा, यानी कि इसकी भी प्रोजेक्शन ले लेंगे तो इन लाइन को हम यहाँ पर मिला देंगे इस तरह से, और इसकी प्रोजेक्शन जो हमने ली थी इस तरह से, और जो सेंटर में ये है हमारे पास ये लाइन इस तरह से, तो ये फिगर इस तरह की हमें दिखाई देगी जब हम टॉप व्यू देखेंगे। तो यहाँ पर ये प्रोजेक्शन हमने ले ली। अब यहाँ से यहाँ तक पहले तो हम एक बेस लाइन लगा लेंगे, जैसे ये वाली लाइन हमने लगाई है तो ये बेस लाइन लगा लेंगे, और यहाँ से जो एक्सिस की लंबाई हमें दी गई है 60 एम एम की, वो यहाँ से यहाँ तक बना लेंगे। तो यहाँ पर बेस लाइन लगाकर 60 एम एम की एक्सिस हम लेकर इस पॉइंट को यहाँ मिला देंगे और इस पॉइंट को यहाँ मिला देंगे, ये बन जाएगा हमारे पास टॉप व्यू। तो ये बना हमारे पास ये फ्रंट व्यू है, और ये क्या बना हमारे पास, ये टॉप व्यू है। अब इसकी नेमिंग कर देंगे, जैसे डी डैश था तो ये पॉइंट क्या होगा, डी होगा, ये बी डैश था ये पॉइंट क्या होगा, बी होगा, ये ओ डैश पॉइंट था ये क्या होगा हमारे पास, ये ओ पॉइंट होगा, जैसे कि हमने यहाँ पर दिखाया था, तो स्मॉल लेटर में रहेगा। तो इस तरह से यहाँ पर जब हम टॉप से देखेंगे तो ये पॉइंट दिखेगा, ये पॉइंट दिखेगा और ये पॉइंट दिखेगा, और जब हम उनको मिलाएंगे तो इस तरह की फिगर दिखेगी और बीच में एक्सिस आ जाएगा हमारे पास। तो इस तरह से फ्रंट व्यू और टॉप व्यू को हम ड्रॉ करेंगे इस क्वेश्चन के लिए। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।